तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं blue and yellow tone photo editing करना, वो भी सिर्फ और सिर्फ lightroom ऐप की सहायता से। तो दोस्तों जैसा आप देख पा रहे होंगे ये हमारी बिफोर फोटो कैसी थी और एडिट होकर आफ्टर कुछ इस तरह से हो चुकी है, जो कि देखने में बहुत ही अट्रैक्टिव और परफेक्ट दिख रही है। तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कुछ इस टाइप की फोटो एडिटिंग करना तो हमारे वीडियो को फुल वॉच करें। और दोस्तों यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों एडिटिंग स्टार्ट करते हैं। सो हे फ्रेंड्स, सिंपली आपको अपना lightroom ओपन कर लेना होगा और दोस्तों अपनी फ़ोटो को lightroom ऐप के अंदर ऐड कर लेंगे। तो जैसा दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए हमने फ़ोटो ऐड कर ली है। तो आज इस फोटो की एडिटिंग करके बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो को स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखना और वीडियो को बिना स्किप करे हुए लास्ट तक देखना। तो जैसे दोस्तों आप फोटो को ऐड करेंगे, आपके इधर साइड में कुछ इस तरह से एडिटिंग के ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स आपको सबसे पहले एडिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको एडिट के ऑप्शन को टच कर लेना होगा और जैसे आप एडिट के ऑप्शन को टच करेंगे बहुत सारे एडिटिंग के टूल्स आपके सामने ओपन हो जाएंगे। तो सिंपली दोस्तों आपको सेलेक्ट कर लेना होगा, लाइट का ऑप्शन दिख रहा होगा प्यारे दोस्तों, आपको लाइट के ऑप्शन को टच कर लेना होगा और फिर आपको इसके कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू को कर देना होगा हल्का सा प्लस की तरफ, इसको कर देंगे प्लस थर्टी थ्री। और फ्रेंड्स आपको इसकी हाईलाइट्स की वैल्यू को कर देना होगा प्लस ट्वेंटी नाइन। और फिर आपको इसकी शेडोज़ की वैल्यू को कर देना होगा दोस्तों हल्का सा प्लस की तरफ, इसको कर देंगे प्लस थर्टी टू। और फिर सिंपली आपको इसकी वाइट्स की वैल्यू को भी हल्का सा बढ़ा देना होगा, इसको कर देंगे प्लस फोर्टी। और फ्रेंड्स आपको इसकी ब्लैक्स की वैल्यू को भी हल्का सा माइनस की तरफ ले जाएंगे, इसको कर देंगे फ्रेंड्स माइनस फोर्टी सेवन। और फिर सिंपली आपको लाइट के ऑप्शन को कर देना होगा डन। और फिर आपको आ जाना होगा दोस्तों नीचे की तरफ, आपको डिटेल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको डिटेल के ऑप्शन को टच कर देना होगा और इस पर क्लिक करते ही आपको नॉइज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको नॉइज के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको इसकी नॉइज रिडक्शन की वैल्यू को कर देना होगा प्लस फोर्टी फाइव और इसकी कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू को कर देंगे दोस्तों प्लस थर्टी फोर। और फिर सिंपली आपको डिटेल के ऑप्शन को भी कर देना होगा डन। अब फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, सिंपली आपको इफेक्ट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो प्यारे दोस्तों आपको इफेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा, आपको इसकी क्लियरिटी की वैल्यू को कर देना होगा हल्का सा माइनस की तरफ, इसको फ्रेंड्स कर देंगे माइनस फोर्टी वन। और इसकी डी एच की वैल्यू को हल्का सा प्लस की तरफ ले जाएंगे, इसको कर देंगे दोस्तों प्लस थर्टी सिक्स। और फिर सिंपली आपको इसकी टेक्सचर की वैल्यू को कर देना होगा हल्का सा माइनस की तरफ, इसको कर देंगे माइनस ट्वेंटी, इसको कर देंगे माइनस थर्टी। और फिर सिंपली आपको दोस्तों विग्नेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड्स आपको विग्नेट के ऑप्शन को टच कर देना होगा और आपको इसकी अमाउंट की वैल्यू को कर देना होगा प्लस माइनस सिक्सटी टू। और इसके मिड पॉइंट की वैल्यू को भी हल्का सा पीछे की तरफ ले जाएंगे, इसको कर देंगे प्लस थर्टी। और फ्रेंड्स आपको इसकी फीदर की वैल्यू को बढ़ा करके कर देना होगा प्लस हंड्रेड। और फ्रेंड्स आपको इसकी हाईलाइट्स की वैल्यू को भी हल्का सा बढ़ा देंगे, इसको कर देंगे प्लस फिफ्टी फाइव। और फिर सिंपली आपको इफेक्ट्स के ऑप्शन को भी कर देना होगा डन। अब आपको दोस्तों क्या करना होगा, अब आपको कलर टूल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको कलर टूल के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा।
और फिर सिंपली आपको ऊपर मिक्स टूल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको मिक्स टूल के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक कर लेंगे आपके सामने बहुत सारे कलर ओपन हो जाएंगे। तो सिंपली आपको सेलेक्ट कर लेना होगा डार्क ब्लू टोन का ऑप्शन। आपको इसकी सैचुरेशन की वैल्यू को कर देना होगा प्लस सिक्सटी थ्री और फ्रेंड्स आपको इसकी ह्यू की वैल्यू को कर देंगे माइनस फोर्टी नाइन और फ्रेंड्स आपको इसकी लुमिनेंस की वैल्यू को हल्का सा प्लस की तरफ ले जाएंगे, इसको कर देंगे प्लस ट्वेंटी नाइन। और फिर सिंपली आपको सियान टोन का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको फ्रेंड्स इस पर क्लिक कर लेना होगा और आपको इसकी सैचुरेशन की वैल्यू को कर देना होगा प्लस फिफ्टी सिक्स और इसकी ह्यू की वैल्यू को फ्रेंड्स कर देंगे माइनस फिफ्टी और इसकी लुमिनेंस की वैल्यू को कर देंगे माइनस थर्टी एट। और फिर सिंपली आपको ग्रीन टोन का ऑप्शन दिख जाएगा। फ्रेंड्स आपको ग्रीन टोन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और आपको इसकी सैचुरेशन की वैल्यू को कर देना होगा प्लस हंड्रेड और फ्रेंड्स आपको इसकी ह्यू की वैल्यू को कर देना होगा माइनस हंड्रेड और इसकी लुमिनेंस की वैल्यू को कर देंगे दोस्तों बढ़ा करके, इसको कर देंगे प्लस हंड्रेड। और फिर सिंपली आपको येलो टोन का ऑप्शन दिख जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको येलो टोन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और आपको इसकी सैचुरेशन की वैल्यू को कर देना होगा दोस्तों प्लस हंड्रेड। और फिर सिंपली आपको इसकी लुमिनेंस की वैल्यू को भी हल्का सा बढ़ा देंगे, इसको कर देंगे प्लस थर्टी फोर। और फिर आपको स्किन टोन को सही करने के लिए आपको दोस्तों ऑरेंज टोन का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको ऑरेंज टोन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और फिर आपको इसकी सैचुरेशन की वैल्यू को कर देना होगा माइनस फोर्टी टू और फिर आपको इसकी लुमिनेंस की वैल्यू को बढ़ा करके कर देंगे दोस्तों प्लस फिफ्टी सिक्स। तो जैसा आप देख रहे होंगे हमारा फेस है दोस्तों एकदम बहुत ही क्लियर हो चुका है। तो आप आपको सिंपली डन का ऑप्शन दिख जाएगा। तो सिंपली आपको डन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और फ्रेंड्स आपको इसकी टेम्परेचर की वैल्यू को हल्का सा माइनस की तरफ ले जाना होगा, इसको कर देंगे दोस्तों माइनस फोर और इसकी वाइब्रेंस की वैल्यू को कर देंगे फ्रेंड्स प्लस टेन। और फिर सिंपली आपको कलर टूल के ऑप्शन को कर देना होगा डन। तो दोस्तों अब आपको एडिट के ऑप्शन को भी कर देना होगा डन। तो सिंपली जैसा आप दोस्तों देख पा रहे होंगे ये हमारी बिफोर फोटो कैसी थी और एडिट होकर आफ्टर कुछ इस तरह से हो चुकी है। जैसे आपको जूम करके दिखा दूँ ये हमारी फ़ोटो बहुत ही परफेक्ट रूप से एडिट हो चुकी है। तो अब आपको दोस्तों सिंपली ऊपर एच डी क्वालिटी में फ़ोटो को सेव करने के लिए शेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको शेयर के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और इस पर क्लिक करते ही दोस्तों आपको सेव कॉपी टू डिवाइस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके फ़ोटो को सेव कर लेनी होगी। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।